UJJAIN में एक दिन पहले शाम को कमल कॉलोनी क्षेत्र से चार वर्षीय बच्ची गुम हो गई थी। बच्ची का नाम राजनंदिनी उर्फ नन्नू बताया जा रहा है। घटना का सीसीटीवी भी सामने आया था। मामले में खुद एसपी सचिन शर्मा ने मौके पर पहुंचकर जाँच शुरू की। घटना के 24 घंटे बीतने के बाद अब बच्ची का शव मिलने से सनसनी फैल गई है। एडिशनल एसपी आकाश भूरिया ने जानकारी देते हुए बताया कि डायल हंड्रेड के सिपाही को वाल्मीकि धाम आश्रम के रास्ते के नाले के पास एक थैला दिखा। संदेह होने पर जब थैले को खोला गया तो उसमें बच्ची का शव दिखा। तत्काल पुलिस अधीक्षक सहित सभी अधिकारी मौके पर पहुँचे और फोटो वीडियो करवाया गया। शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला चिकित्सालय में रखवाया गया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा। बताया जा रहा है कि डॉक्टर की विशेष पैनल द्वारा पोस्टमार्टम करवाया जाएगा। आरंभिक जाँच में बच्ची के शरीर पर किसी के प्रकार के निशान नहीं पाए गए हैं। हालाँकि जाँच रिपोर्ट के बाद ही सच्चाई का खुलासा हो पाएगा। यहाँ बता दें कि चार वर्षीय बच्ची राजनंदिनी कमल कॉलोनी निवासी कैटरिंग का काम करने वाले राम सिंह राणा की है।
आज कल थाना चिमनगंज में एक बच्ची के घूमने की जो सूचना मिली थी, जिस पर से तत्काल पुलिस ने अपहरण का प्रकरण पंजीबद्ध किया था। सारी टीमें हमारी निरंतर उस पर काम कर रही थी और बच्ची को ढूँढने का पूरा प्रयास किया जा रहा था। आज शाम को हमारे डायल हंड्रेड के एक सिपाही को वाल्मीकि धाम के आश्रम पे जाते हुए जो एक नाला है, वहाँ पर एक बोरे में कुछ होने का अंदेशा लगा, जिसको उसने विधिवत रूप से जब देखा और ऊपर से बोरे को खोल करके देखा तो उसमें बच, छोटी बच्ची की लाश थी, जिस पे तत्काल वरिष्ठ पुलिस पुलिस अधीक्षक महोदय और हमारी पूरी टीमें स्पॉट पे पहुँची और वहाँ जाकर के उसकी शिनाख्त की और विधिवत रूप से वहाँ पर उसको फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी कराई गई और बच्ची का शव लेकर के मर्चुरी में रखवाया गया है और जहाँ पर विधिवत रूप से डॉक्टर की पैनल द्वारा उसका सवेरे पोस्टमार्टम कराया जाएगा, मृत्यु के सही कारणों का पता लगाया जाएगा।
सर इसमें क्या इस बच्चे के साथ किसी प्रकार की कोई दुष्कर्म जैसी घटना सामने आई है क्या?
आ, अभी इस विषय में कुछ नहीं कहा जा सकता है। वर्तमान में मर्चुरी रूम में रखा गया है और डॉक्टरों की पैनल रहेगी और पैनल के द्वारा ही ये स्पष्ट किया जाएगा कि मृत्यु का कारण क्या है और बच्ची के साथ क्या घटना हुई है।
क्या किसी प्रकार कोई शरीर पे दाग वगैरह या किसी मारपीट का निशान?
आ, अभी हमने देखा है, बॉडी को खोल करके देखा है, लेकिन इंटरनल इंजरी के बारे में नहीं बताया जा सकता। एक्सटर्नल इंजरी अभी कोई ऐसी प्रदर्शित नहीं हो रही, लेकिन पीएम में सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएगी।